नमस्ते शिक्षार्थियों। राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्था की ओर से आयोजित माध्यमिक स्तर के पाठ्यक्रम में संस्कृत साहित्य विषय के साथ मैं doctor Nandita Arya, research associate, Sanskrit दर्शन एवं वैदिक अध्ययन विभाग, वनस्थली विद्यापीठ उपस्थित हूँ। विगत कक्षा में हमने रामायण के किष्किंधा कांड के तृतीय सर्ग की जो कथावस्तु है उसको पढ़ा था, जहाँ हमने राम, लक्ष्मण और हनुमान का प्रथम समागम देखा था। आज की कक्षा से भास की कृति कर्ण भारम को हम पढ़ेंगे। भास संस्कृत साहित्य के अत्यधिक प्रसिद्ध नाटककार रहे हैं और सबसे पहले नाटककार माने जाते हैं। भास का काल ईसा पूर्व चतुर्थ शताब्दी से प्रथम शताब्दी के मध्य का माना जाता है, लेकिन कोई निश्चित कालक्रम की स्थिति आज तक स्वीकार नहीं की जा सकी है। भास के कालक्रम के समान ही उनके स्थान के विषय में भी कोई निश्चित मत प्राप्त नहीं होता है। भास के नाटकों का संग्रह केरल से प्राप्त होने की वजह से कुछ विद्वानों का ये मानना है कि वो दक्षिण भारत से थे, किंतु उनकी कृतियों में उत्तर भारत के स्थानों का वर्णन काफ़ी मिलता है। इस कारण कुछ विद्वान उन्हें उत्तर भारत का निवासी मानते हैं, किंतु उनके स्थिति काल के विषय में कोई एक निश्चित मत प्राप्त नहीं होता है। भास के द्वारा तेरह कृतियाँ लिखी गई। उपलब्ध कृतियों में तेरह कृतियाँ हैं जिन्हें भास की कृतियाँ माना जाता है। वह कृतियाँ हैं प्रतिज्ञा योगंधरायण, अविमारक, स्वप्न वासवदत्तम, प्रतिमा नाटक, मध्यम व्यायोग, पंचरात्र, अभिषेक नाटक, दूतवाक्यम, दूत घटोत्कच, कर्णभारम, उरुभंगम, बालचरितम, चारुदत्तम। इन तेरह नाट्य कृतियों में से कर्णभार जो नाट्यकृति है वह हमारे अध्ययन की विषय वस्तु है। कर्णभार नाट्यकृति महाभारत की कथा को आधार बनाकर लिखी गई है। कर्णभार हमने रूपक के जिन भेदों को देखा था उन दस भेदों में से व्यायोग के निकट प्रतीत होता है। कर्णभार की कथावस्तु महाभारत से ली गई है, जहां पर कर्णभार में कर्ण के कवच और कुंडल का इंद्र के द्वारा दान रूप में लेके जाने का वर्णन है और इसके साथ ही महाभारत के युद्ध में किस प्रकार से कर्ण को अपने जीवन के बारे में, अपनी माँ के बारे में ज्ञात होता है, उसका उल्लेख भी कर्ण के मुख से ही कवि के द्वारा करवाया गया है। क्योंकि प्रस्तुत काव्य ग्रंथ महाभारत पे आधारित है तो इसीलिए यहाँ जो पात्र हैं, वे भी महाभारत के ही पात्र हैं। कर्ण भार में जो पात्र हैं, वह है कर्ण, जिन्हें सूर्यपुत्र के नाम से भी जाना जाता है। अंग देश के राजा हैं और कौरव सेना के सेनापति भी हैं। शल्य, जो कि प्रस्तुत काव्यकृति में हमें कर्ण के सारथी के रूप में दिखाई देंगे। शल्य भी इसमें एक पात्र है। शल्य के विषय में मैं आपको बताना चाहूँगी। शल्य पांडवों के संबंधी थे, लेकिन दुर्योधन की जो राजनीतिक योजना थी उसके तहत कौरवों की तरफ़ से उन्हें महाभारत के युद्ध में प्रतिभाग करना पड़ा। तो वे शल्य ही कर्ण के सारथी के रूप में हमें प्रस्तुत नाट्यकृति में दिखाई देंगे। इसके साथ ही भट्ट है जो सूचना देने का कार्य करेगा। शक्र यानी इंद्र जो कि ब्राह्मण रूप धारण करके आएँगे। और इसके पश्चात एक और पात्र हमें प्रस्तुत नाटक में देखने को मिलेगा, वह है देवदूत, जो कि इंद्र का संदेश लेकर के आएगा। इस नाट्य कृति को पढ़ने से पहले नाटक में प्रयुक्त होने वाले कुछ पारिभाषिक शब्दों का परिचय ज्ञात कर लेते हैं। नाट्य में जब आप किसी भी ग्रंथ का अध्ययन करेंगे तो वहाँ आप नांदी या मंगलाचरण की परंपरा को पाएँगे। यह नांदी जो है, वह नाटक की या किसी भी नाट्य कृति की निर्विघ्न समाप्ति के लिए किया जाता है। नांदी का प्रयोग ग्रंथ के आरंभ में होता है। जब ग्रंथ प्रारंभ होगा तो सबसे पहले ग्रंथ में नांदी या मंगलाचरण होगा और उसके बाद कथा वस्तु प्रारंभ होगी। नांदी का लक्षण दिया गया है, आशीर्वचन संयुक्ता स्तुतिर यस्मात् प्रयुज्यते देव द्विज नृपादीनाम तस्मान् नांदीति संगीता। अर्थात नांदी में देवता, ब्राह्मण या राजा आदि से संबंधित आशीर्वाद के वचनों से युक्त स्तुति होती है। यह जो नांदी है, इसमें आप देखेंगे मांगल्य शंख चंद्राब्ज कोक कैरव शंसिनी पदैर्युक्ता द्वादशभिरष्टभिर्वा पदैरुत। अर्थात यहाँ पर जिन बातों का वर्णन होगा वो शंख, चक्र या कमल जैसे मंगलवाचक शब्दों के साथ में उनका प्रयोग किया जाएगा। जिन भी चीज़ों का वर्णन होगा वहाँ पर इस प्रकार के मंगलकारी शब्दों का प्रयोग भी नांदी के अंतर्गत किया जाएगा। नांदी अष्टपदा भी होती है और द्वादश पदा भी होती है।
तो नांदी के विषय में हमने जाना, नाट्य ग्रंथ की निर्विघ्न समाप्ति के लिए नांदी का प्रावधान है। नांदी के पश्चात हम देखते हैं आमुख को, जिसे प्रस्तावना भी कहते हैं। आमुख या प्रस्तावना में नट, विदूषक या सूत्रधार आदि जो पात्र हैं वो परस्पर वार्तालाप करते हैं, जिसके माध्यम से जो कथा वस्तु है उसका ज्ञान हमें होता है। कहते हैं नटो विदूषको वापि पारिपार्श्विकेव वा सूत्रधारेण सहिताः संलापम यत्र कुर्वते। जहाँ पर नट, विदूषक, पारिपार्श्विक या सूत्रधार आपस में बातचीत करते हैं और चित्रैर्वाक्य ही स्वकार्योत्थ ही प्रस्तुताक्षेपिभिर्मिथः आमुखम तत्तु विज्ञेयम नामना प्रस्तावना अपि सा। जहाँ पर विचित्र उक्ति के माध्यम से प्रस्तुत कथा का आक्षेप किया जाता है। नाटक की जो मुख्य कथा है उसका जहाँ पर उल्लेख किया जाता है वह प्रस्तावना है और इसे आमुख भी कहते हैं। इसके पश्चात सूत्रधार, हमने अभी प्रस्तावना के समय पे सूत्रधार का उल्लेख देखा, तो सूत्रधार के विषय में कहा जाता है जो सूत्र को धारण करता है वह सूत्रधार है। रंगमंच पे जितने भी कार्य होते हैं उन सभी कार्यों का संचालन सूत्रधार के द्वारा किया जाता है। तो उस सारे प्रबंधन के कारण सूत्रधार को सूत्रधार कहते हैं। संपूर्ण नाट्य के सूत्र को धारण करने वाला होता है सूत्रधार। तो रंगमंच पर अभिनय जो नाटक है उसकी कथा वस्तु को भी वह सूत्रधार ही अवतरित करता है रंगभूमि पर, इसीलिए वह सूत्रधार कहलाता है। नाट्य में जो कहने की शैलियां हैं, नाट्योक्तियां हैं, उसके तीन भेद हैं, सर्वश्राव्य, नियत श्राव्य और अश्राव्य। नाट्योक्तियों से यहाँ पे तात्पर्य है नाट्य में संवाद की शैली। जब रंगमंच पर दो या दो से अधिक पात्र एक साथ उपस्थित होंगे तो वो परस्पर जिस प्रकार का वार्तालाप करेंगे उसके आधार पे ये तीन प्रकार नाट्योक्तियों के हैं, जिसमें से सर्वश्राव्य नाट्योक्ति में जो सभी के द्वारा सुनने योग्य है उसे सर्वश्राव्य कहते हैं और उसे प्रकाश भी कहते हैं। लक्षण दिया गया है सर्वश्राव्य का, सर्वश्राव्यम प्रकाश स्यात्। सर्वश्राव्य जो नाट्योक्ति है वह प्रकाश होती है, वह प्रकट में सबके सामने कही जाती है और सभी के सुनने के लिए होती है। नियत श्राव्य, जब आप इस शब्द पर ध्यान दें तो नियत यानी निश्चित और श्राव्य मतलब सुनना। तो जहाँ पर सुने जाने वाली बात को निश्चित कर दिया है कि कुछ एक व्यक्ति ही उस बात को सुनेंगे, वह नाट्योक्ति नियत श्राव्य हो जाती है, जहाँ पर उक्ति की श्रवणीयता निश्चित हो गई है। तो जो निश्चित व्यक्ति द्वारा सुनने योग्य है वह नियत श्राव्य है। सर्वश्राव्य को प्रकाश कहते हैं नियत श्राव्य, जिसे सब नहीं सुनते हैं, निश्चित व्यक्ति ही सुनते हैं। इसके अतिरिक्त अश्राव्य या स्वगत। अश्राव्यम खलु यद वस्तु तदि स्वगतम मतम। अश्राव्य वह वस्तु है जो पात्र के द्वारा अपने मन में कही जाती है, जो दूसरों के सुनने के योग्य नहीं है। इस प्रकार की कथा वस्तु स्वगत कहलाती है। इन नाट्योक्तियों के विषय में आपसे चर्चा इसलिए की जा रही है कि जब आगे कर्ण भारम को हम पढ़ेंगे तो वहाँ पर संवाद जिस तरीके से है, वहाँ पर नाट्य का निर्देश जिस तरीके से है, तो वहाँ आप स्वगतम या प्रकाशम इस तरीके के शब्दों को जब सुने तो आप ये समझ पाएँ कि पात्र के द्वारा कही जाने वाली जो बात है वो अपने मन में कह रहा है या फिर वो सभी के लिए कह रहा है। ये वस्तु स्थिति आप समझ पाएँ, इसके लिए आपको नाट्योक्तियों का परिचय अभी दिया गया है। इसके साथ ही जब आप काव्य को पढ़ना शुरू करेंगे तो आप वहाँ देखेंगे प्रारंभ नांदी से होगा, उसके पश्चात प्रस्तावना की स्थिति आएगी, सूत्रधार जैसे पात्र वहाँ पर उपस्थित होंगे। तो एक बार जब आप ये जान जाएंगे कि इनका स्वरूप क्या होता है, नाट्य में इनका प्रयोग क्यों होता है, तो उस नाट्य को समझने में आपको सरलता रहेगी। कर्णभार जब आप पढ़ेंगे आगे तो प्रस्तावना को भी आप पढ़ेंगे, नांदी को भी आप पढ़ेंगे और वहाँ पर इन नाट्योक्तियों के प्रयोग को भी आप देखेंगे। तो शिक्षार्थियों, आज की इस कक्षा में इतना ही। कर्णभार नाट्यकृति को आगामी कक्षा से पढ़ना शुरू करेंगे। धन्यवाद।